नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करते हैं, अगर आप थाईलैंड जाने के चाहवान हो तो आपके लिए परफेक्ट itinerary क्या रहेगी। इस वीडियो को हम दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। अगर आप फैमिली के साथ थाईलैंड जाना चाहते हो तो itinerary कैसी रहेगी, अगर आप पार्टी करने के लिए जाना चाहते हो थाईलैंड तो itinerary का क्या हिसाब रहेगा। स्टार्टिंग करते हैं हम टिकट से। टिकट लगभग आपको अठारह हज़ार से लेकर बाईस हज़ार की जाने और आने की टिकट पड़ जाएगी। लगभग मैं दिल्ली, जयपुर, मुंबई वाले एयरपोर्ट से बात कर रहा हूँ। कोलकाता से टिकट थोड़ी सी ज़्यादा सस्ती पड़ जाती है क्योंकि कोलकाता थोड़ा थाईलैंड के पास है। ये मैं बैंकॉक तक की टिकट की बात कर रहा हूँ। और उसके बाद हम बात करें वीज़ा की। वीज़ा का खर्चा लगभग twenty five, twenty two hundred बाट है, लगभग वो हो गया fifty five hundred Indian rupees. But खुशी की बात है, जो अभी करंट टाइम चल रहा है, थाईलैंड ने इंडियंस को वीज़ा फ्री एंट्री अलाउ की हुई है, तो अभी वीज़ा का कोई खर्चा नहीं होगा। उसके बाद हम बात करें फूड की। फूड का सिस्टम भी वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सॉर्टेड है। अगर आप नॉन वेज खाते हो और आप स्ट्रीट फूड खा सकते हो तो आपको आपका फूड का खर्चा बिल्कुल भी नहीं होगा, ऐसे लगा लो बिल्कुल कम होगा। वहाँ पे स्ट्रीट फूड बड़ा अच्छा है, बड़ा अच्छी क्वालिटी का है। आराम से आपको इवन की इंडियन ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का आपको चिकन के लेग पीस मिल जाएगा और दो लेग पीस में आपको आराम से पेट भर जाएगा, इतना बड़ा बड़ा लेग पीस होता है। और अगर आप इंडियन खाना ही खाना है या वेज खाना खाना है तो आपको वेज थोड़ी सी दिक्कत आएगी। उसमें क्या हिसाब है कि वहाँ पे एक तो थोड़ा सा लैंग्वेज बैरियर है, सभी लोगों को इंग्लिश आती नहीं, किसी किसी टूरिस्ट जगह पे हैं जो लोग उनको इंग्लिश आती है, सो कम्युनिकेशन में थोड़ी सी दिक्कत आ जाती है। और वहाँ पे इंडियन रेस्टोरेंट भी हैं काफ़ी, इंडियन रेस्टोरेंट थोड़े से महंगे हैं, लगभग आप लगा लो एक टाइम का खाना एक पर्सन के लिए 500 इंडियन रुपीज़ में होगा। फूड का अबाउट Budget हम अगर लगा के चले तो लगभग एक thousand, one thousand for one person for one day आप लगा सकते हो, जिसमें आप ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर सारा कुछ इंक्लूड कर सकते हो। वहाँ पे होटल्स इंडिया के मुकाबले काफ़ी अच्छे हैं, आप वहाँ पे आप आराम से स्टे कर सकते हो। अगर आपने हॉस्टल में स्टे करना है तो भी आपको लगभग 400 इंडियन रुपीज़ से लेकर 1500 हज़ार में अच्छे रूम्स, अच्छे हॉस्टल्स मिल जाएंगे जहाँ पे आपको बंक बेड मिलेगा। और अब हम बात करें मुद्दे की, भाई थाईलैंड ठीक है, भाई घूमना क्या कुछ है। सबसे पहले बात करेंगे आप बैंकॉक में लैंड हो गए, अगर आप फैमिली के साथ आ रहे हो तो बैंकॉक घूमना, वहाँ पे काफ़ी अच्छे अच्छे कैफ़ेज़ हैं। अगर शॉपिंग के लिए आ रहे हो तो वहाँ पे आप काफ़ी अच्छे शॉपिंग प्लाजास हैं, जैसे कि एम बी के मॉल। बैंकॉक काफ़ी डेवलप्ड है, मैं कहना चाहूँगा कि दिल्ली मुंबई से ज़्यादा डेवलप्ड है बैंकॉक। काफ़ी बड़ा सिटी है बैंकॉक में, बहुत कुछ है घूमने के लिए। और वहाँ पे एक खाओसन रोड है, अगर आपने लिटिल बिट थोड़ी मोटी पार्टी वगैरह करनी है तो वहाँ पे आप जा सकते हो। अगर आपने पब क्रॉल के लिए जाना है तो आप वहाँ पे एक मैडम की हॉस्टल की पब क्रॉल होती है वेडनेसडे और सैटरडे को, वो भी काफ़ी फेमस है, वो भी आप देख सकते हो। और उसके बाद बात करें जी उसके बाद मेरे हिसाब से बेस्ट प्लेस है फुकेट, सेकंड नंबर पे सिटी, अगर आप फैमिली के साथ थाईलैंड आ रहे हो। फुकेट जाने के लिए आपके लिए दो ऑप्शंस है, आप डायरेक्ट फ्लाइट पे भी जा सकते हो और डायरेक्ट बस से भी जा सकते हो। फ्लाइट का क्या सीन रहता है, फ्लाइट की टिकट लगभग बैंकॉक से फुकेट की 25 इंडियन रुपीज़ में मिल जाती है, बट उसमें बैगेज अलाउड नहीं होता और हमारे पास तो बैगेज होता है तो डिफ़िकल्टी आ जाती है। तो आप पहले ही बैग ऐड करवा सकते हो जब आप टिकट करवा रहे हो बैंकॉक से लेकर फुकेट की। लगभग बैगेज अलाउ ऐड करके आपको 5000 I N R की वो टिकट मिलेगी। और नहीं तो आप ओवरनाइट बस पकड़ना, लगभग 700 बाट की टिकट हो जाती है। 700 बाट का आप कैलकुलेट कर लेना, 700 बाट की टिकट हो जाती है, सीधा ओवरनाइट जाएगी बैंकॉक से लेकर फुकेट तक की। मेरे हिसाब से सेकंड वाली ऑप्शन है जो ओवरनाइट बस वाली, वो बेटर ऑप्शन है। और उसके बाद बात करें जी, फुकेट पहुंच गए, फुकेट में कहाँ स्टे करना चाहिए, किस एरिया में, और क्या कुछ अच्छा है फुकेट में घूमने के लिए। फुकेट में आप घूम सकते हो जी, एक तो आ, पहले बात करें फुकेट में कहाँ स्टे कर सकते हो। फुकेट में आप स्टे करना सर्फ काटा बीच वाले एरिया में। वो बीच वाला एरिया भाई इतना ज़्यादा सुंदर है ना, ऐसे पीसफुल एरिया से आप ऐसे लगेगा कि आप किसी यूरोपियन कंट्री में या इधर वगैरह हो, क्योंकि वहाँ पे मोस्टली क्राउड भी आपको यूरोपियन क्राउड मिलेगा। इंडियन क्राउड थोड़ा सा कम है, इंडियन क्राउड थोड़ा सा पेटोंग बीच वाली एरिया के साइड होता है, वहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा गंद वगैरह है, सो इतना प्लीजिंग नहीं है वो। और वो हो वाली बीच, पेटोंग वाली बीच भी इतनी साफ़ नहीं है एज़ कंपेयर टू सर्फ काटा वाली बीच। वहाँ पे सर्फिंग भी काफ़ी फेमस है, वहाँ पे आप सर्फिंग वगैरह भी कर सकते हो अगर आप सर्फिंग के शौकीन हो। और वहाँ पे हम बात करें जी, वहाँ पे आप एक माउथ how boxing के मैचेस होते हैं, वो भी देख सकते हो, वो भी काफ़ी फेमस होते हैं। उसकी टिकट लगभग 1800 या 2500 बाट के अबाउट होती है। और फुकेट के पास आप फीफी आइलैंड का बोट टूर भी ले सकते हो, वो बोट टूर भी काफ़ी अच्छा होता है। बोट टूर की कीमत लगभग 1600 बाट के अबाउट होती है। और उसमें जो फेमस है माया बे, वो भी इंक्लूडेड होती है। माया बे पे the beaches movie थी वो शूट हुई थी, उसके कारण माया बे इतनी ज़्यादा फेमस होगी ना। और उसके बाद आप क्राबी साइड भी जा सकते हो। अगर आप मेरे हिसाब से फुकेट वाली साइड आ गए तो मेरे हिसाब से आप क्राबी वाली साइड क्या ही करने जाना है, क्योंकि सेम चीज़ वो देख ली। और एक आपको मैं वीडियो दिखाता हूँ, ये वीडियो देखना। अगर आपने ये वाला एक्सपीरियंस करना है ना तो आप जा सकते हो खाओ सॉक नेशनल पार्क। ये पूरे टूर का पैकेज लगभग ट्वेंटी हंड्रेड बाट होता है। इसमें इंक्लूड होता है जी अपना स्टे, बोट पे लेके जाते हैं, बोट पे लेके आते हैं, वहाँ पे थोड़ी मोटी एक्टिविटीज़ होती हैं।
अगर आपने ये यहाँ पे इस नेशनल पार्क में स्टे करनी है तो आपको आना पड़ेगा जी सूरत थानी। सूरत थानी बैंकॉक से जब हम फुकेट के लिए आते हैं उसके आधे रास्ते में मिडवे में पड़ता है। और सूरत थानी से आपको टिकट मिल जाएगी खाओसोंग रोड के लिए, खाओसोंग खाओसोक नेशनल पार्क के लिए। वहाँ पे आप बस कर कर आओगे, खाओसोक नेशनल पार्क एक रात को स्टे करोगे और नेक्स्ट मॉर्निंग आप वहाँ पे लोकल, आपको लोकली अच्छा टूर मिलेगा। अगर आप वहाँ पे ऑनलाइन बुक करवाओगे आपको पाँच हज़ार बाट से कम कोई देगा नहीं। ऑनलाइन बहुत ज़्यादा महंगे है, बट लोकल विलेज में आपको लगभग ट्वेंटी हंड्रेड बाट का वो पैकेज मिल जाता है और आप वो पैकेज एंजॉय कर सकते हो। एक रात के लिए वहाँ पे रुक सकते हो और उसके बाद वापस आप फुकेट के लिए भी जा सकते हो। अगर आप friends के साथ थाईलैंड आना चाहते हो, आपका मूड है कि पार्टी करनी है, तो क्या सिस्टम है? फ़्लाइट्स, वीज़ा, फूड, इस रिलेटेड तो हमने बात कर ही ली थी। अगर आपने ये चीज़ इसके रिलेटेड डिटेल्स देखने तो वीडियो को स्टार्टिंग में आप देख सकते हो। अब हम बात करें जी बैंकॉक, बैंकॉक में। बैंकॉक में आप रुकना जी खोंग खो खासोंग रोड वाली साइड। उस स्ट्रीट में आपको क्लब्स ही क्लब मिलेंगे, दोनों side clubs clubs clubs. Party के लिए वो बेस्ट है। उस एरिया में आपको सबसे मैक्सिमम हॉस्टल्स मिलेंगे, वहाँ पे सबसे ज़्यादा फॉरेनर्स होते हैं। और अगर आपने पब क्रॉल करनी है तो आप मैड मॉन्की हॉस्टल की पब क्रॉल कर सकते हो, वो सबसे फेमस है। ऐसे लगा लो वर्ल्ड की सबसे फेम, वर्ल्ड की one of the famous pub crawl है। वो लगभग थाउजेंड बाट लेते हैं, नहीं थाउजेंड नहीं सॉरी फाइव हंड्रेड बाट लेते हैं, जिसमें अनलिमिटेड बूज होता है और सारी सारे क्लब्स में लेके जाएंगे फ्री में, वॉकिंग टूर होता है, वो काफ़ी अच्छा होता है। मेरे हिसाब से बैंकॉक भी घूमना है आप दो दिन मिनिमम बैंकॉक स्टे करना। उसके बाद आप जा सकते हो बस पकड़कर, जिसकी दो घंटे की जर्नी है, पटाया। पटाया आपको पता ही है जिसकी, जिस चीज़ के लिए इंडियंस वहाँ पे जाते हैं, वहाँ के वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट अडल्ट प्ले ग्राउंड है। बाकी आप वहाँ पे अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कितने दिन स्टे करने हैं वहाँ पे आप स्टे कर सकते हो। और उसके बाद अगर हम बात करें जी पार्टी के लिए, एक थाईलैंड में एक और सबसे फेमस पार्टी प्लेस है जो महीने में सिर्फ एक बारी पार्टी होती है। लोग वहाँ पे स्पेशल वो महीने की डेट देखते हैं तभी जाते हैं। ये है जी आइलैंड है खो फांग नाग। यहाँ पे फुल मून पार्टी होती है, महीने में सिर्फ एक बार ही होती है। यहाँ पहुँचने के लिए आपको पहले सूरत थानी आना पड़ेगा। सूरत थानी से इस आइलैंड की सीधा टिकट मिल जाएगी, जिसमें बस टिकट और अपना फेरी की टिकट इंक्लूडेड होती है। यहाँ पे क्या सीन होता है जी, पूरी रात सुबह तक पार्टी होती है, काफ़ी सही पार्टी होती है, वर्ल्ड की one of the most famous ये पार्टी है। अगर Budget वगैरह की बात करें यार, मेरा दस दिन का ट्रिप था और मैं विज़िट किया था बैंकॉक और फुकेट, जिसमें फिफी आइलैंड वगैरह भी आ, का टूर किया था। मेरा लगभग सिक्सटी थाउजेंड के अबाउट खर्चा आ गया था।
और आपका भी खर्चा मेरे हिसाब से आपके Budget के हिसाब से सिक्सटी थाउजेंड से लेकर लाख रुपए तक खर्चा आराम से आ जाएगा। बाकी डिपेंड करता है आप कितना Budget ट्रैवलर हो और कितना खुला खर्चा कर रहे हो। बाकी मेरे हिसाब से मोस्टली यही बातें थी कहने वाली। बाकी अगर आपको कोई और डाउट हो तो आप मेरे को कांटेक्ट कर सकते हो मेरे Instagram पे, जिसका नाम Kusham Sarao है, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आप पंजाब से हो तो आप मेरे Punjabi channel को भी फॉलो कर सकते हो, जिसका नाम है मुसाफिर सराव। Instagram पे भी है, यूट्यूब पे भी है, तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी यार thank you guys for watching the video. अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट सारा कुछ कर देना। Thank you guys.